जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर सिद्धू मूसेवाले जी के हत्या को लेकर। कातिल का नाम जो है मां चरण कौर जी ने पूरी तरह से बता दिया है, नाम ले लिया है, बड़ा खुलासा किया है मां चरण कौर जी ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में। वो इंटरव्यू भी हम पूरा का पूरा सुनवाएंगे आपको, वो वीडियो दिखवाएंगे। मां चरण कौर जी और पिता बलकौर सिंह जी के द्वारा दिए गए UK के अंदर जो इन्होंने लेटेस्ट इंटरव्यू दिया है, उस इंटरव्यू में उस, उन्होंने जो है बहुत बड़ा खुलासा किया है, कई सारे सवालों के जवाब भी दिए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, सिद्धू मूसेवाले जी के हत्यारों के नाम भी लिए हैं उन्होंने। आखिरकार सिद्धू के माता और पिता ने ये क्यों कहा कि afsana khan कातिल नहीं बल्कि हमारी बेटी है? क्या सिद्धू की माता और पिता ने ये कहा है? पूरी अपडेट हम आपको बताने जा रहे हैं, वीडियो भी दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि sidhu moosewala जो कि देवता स्वरूप sidhu moosewala जी, उनके माता पिता बेटे के हत्यारों पर एक्शन ना होने से इस वक्त काफी ज्यादा नाराज हैं और माता पिता इन दिनों बेटे को इंसाफ दिलवाने के लिए इंग्लैंड में होने वाली साइकिल रैली में भाग लेने के लिए गए हैं, जो कि 26 तारीख को वापसी करेंगे, लेकिन उससे पहले लगातार वहां पर इंटरव्यू हो रहा है उनका, जिस इंटरव्यू में मां चरण कौर पिता बलकौर सिंह जी ने सिद्धू मूसेवाले जी के हत्यारों का, उनसे जुड़े नामों का खुलासा किया है। आपको बता दें, इंग्लैंड में ही मूसेवाले जी के माता पिता से नाइजीरियन रैपर बर्ना बॉय ने मुलाकात की। बर्ना बॉय ने मूसेवाले के माता पिता से शोक जाहिर किया, जो कि आप वीडियो देख सकते हैं, तस्वीरें देख सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने पिता बलकौर सिंह जी के साथ सिद्धू से पहली मुलाकात को याद किया और रो पड़े। सिर्फ इतना ही नहीं, sidhu moosewala जी ने अपनी गायकी का और अपनी छवि का ऐसा छाप छोड़ दिया है सभी के दिलों पर कि कहना ही क्या, चाहे वो विदेशी हो चाहे देशी हो, हर कोई जो है उनको जस्टिस दिलवाने के लिए आगे आ रहा है, लेकिन बहन afsana khan जो है पीछे हैं। ना कोई जस्टिस को लेकर गाना बनाए हैं, ना कोई पोस्ट डाल रही हैं, ना माता पिता को इस वक्त फोन करके उनका हालचाल पता कर रही हैं, ऐसी खबर सामने आई है। सिर्फ इतना ही नहीं, फैंस भी नारा, नाराज हैं इस वक्त afsana khan से, और तो और ऐसे में विदेशी सिंगर हैं वो सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि आप वीडियो देख सकते हैं इस वक्त। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें live शो के दौरान sidhu moosewala जी को जस्टिस दिलाने के लिए, श्रद्धांजलि देने के लिए सिंगर बर्ना सिद्धू मूसेवाले जी का नाम लेते हुए भी भावुक हुए थे और बर्ना ने मूसेवाले जी के सिग्नेचर स्टाइल में ही उन्हें श्रद्धांजलि भी दी थी, जिसमें जांघ पर हाथ मारकर हवा में लहराया था। जी हाँ, थापी मारी थी। इस दौरान शो में मौजूद भीड़ भी भावुक हो गई थी, फुट फुट कर रोने लगे थे सभी। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, आगे जो मैं आपको खबर दूंगी सिद्धू मूसेवाले जी के UK जस्टिस को लेकर, माता पिता को लेकर और इस सिंगर को लेकर, उसे सुनकर आप भी भावुक हो उठेंगे। जी हाँ, बर्ना बॉय जिसकी तस्वीर आप देख सकते हैं सिद्धू मूसेवाले जी के माता पिता संग टी शर्ट के साथ। देखिए, बर्ना बॉय ने आपको बता दें सिद्धू मूसेवाले संग मिक्स टेप में काम कर रहे थे, जो कि गाना आने वाला था। मूसेवाले जी की हत्या के बाद इन्हें काफी ज्यादा सदमा पहुंचा है। बर्ना बॉय ने एक पोस्ट भी डाला, डालकर लिखा था कि अब स्वर्ग में ही इस मिक्स टेप को पूरा किया जाएगा।
देखिए, बहुत।
बहुत बड़ा कैप्शन है ये, बहुत बड़ी बात है अपने आप में, जहां पंजाबी सिंगर, अ, कई सारे जो हैं छुप कर बैठे हैं, कई सारे क्या सारे ही छुप कर बैठे हैं, छुप कर क्या सिद्धू मूसेवाले जी को जस्टिस दिलवाने के लिए आगे नहीं आ रहे हैं, ऐसा माता-पिता ने कहा इंटरव्यू के दौरान, अपने लेटेस्ट स्पीच के दौरान। और वाकई ही कोई भी सिंगर जो है सामने आकर सिद्धू मूसेवाले जी को जस्टिस दिलाने के लिए कोई भी नहीं खड़ा है, सबको डर लग रहा है। ऐसे में विदेशी सिंगर जितने भी हैं जो सिद्धू मूसेवाले जी से प्यार करते हैं, उनको इंडियन लैंग्वेज भी नहीं आती है, फिर भी देखिए सिद्धू मूसेवाले जी का कितना सपोर्ट कर रहे हैं। ये होता है असली कमाई जो sidhu moosewala जी कमा कर गए हैं। दौलत शोहरत हर कोई कमा लेता है, जो इज्जत होती है, जो रुतबा होता है, जो एक नाम इंसान अपना बनाता है, वो असली कमाई होती है। और वही देवता स्वरूप sidhu moosewala जी करके गए हैं, ना सिर्फ अपना बल्कि माता-पिता का भी नाम ऊंचा कर गए हैं। और माता-पिता को इतना ज्यादा सम्मान मिल रहा है कि माता-पिता को काफी दिनों बाद जो है खुशी थोड़ी सी महसूस हो रही है। हालांकि फैंस वहां पर भावुक हो जाते हैं, माता-पिता भी भावुक हो जाते हैं। UK के अंदर जिस प्रकार से सिद्धू मूसेवाले जी को, अ, सिद्धू मूसेवाले जी के माता-पिता को सम्मान मिल रहा है, वो अपने आप में प्राउड मोमेंट है फैंस के लिए, सभी के लिए जो सिद्धू मूसेवाले जी से प्यार करते हैं। ऐसे में आपको बता दें सभी के सभी UK के अंदर, इंग्लैंड के अंदर आगे आए हैं और काफी ज्यादा, ज्यादा मात्रा में तो सिंगर्स जो आए हैं और सिद्धू मूसेवाले जी के इस मुहिम में शामिल भी होंगे इंसाफ दिलवाने के लिए। इतना ही नहीं, इंग्लैंड में रहने वाले पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाले जी के फैंस ने मूसेवाले जी के परिवार को इंसाफ दिलाने की एक मुहिम चला रखी है। इसी कड़ी में 24 नवंबर को इंग्लैंड की पार्लियामेंट के बाहर उनकी तरफ से साइकिल रैली रखी जाएगी। इस रैली में मूसेवाले जी के माता-पिता खुद शामिल होंगे, जिस वजह से वो गए हैं वहां पर। मूसेवाले जी के माता-पिता अपने बेटे को इंसाफ दिलाने के लिए जो है वो मांग कर रहे हैं इस वक्त, और ये मांग इंडिया से लेकर विदेश में चल रहा है। मूसेवाले जी के मर्डर में शामिल गैंगस्टर टीनू के 2 महीने पहले पुलिस कस्टडी से भाग जाने के बाद दोनों का हौसला टूटता हुआ नजर आया था, जो कि सभी ने देखा। स्पीच के दौरान मां फूट फूट कर रोने लगी थी। तब मूसेवाले जी के पिता बलकौर सिंह जी ने यह कहा था कि वह पंजाब सरकार को 1 महीने का समय देते हैं, अगर उनके बेटे को इंसाफ तब भी नहीं मिला तो ठीक है, वरना वह अपने बेटे की हत्या से जुड़ी शिकायत वापस लेकर विदेश चले जाएंगे, कनाडा चले जाएंगे। सिद्धू मूसेवाले जी के माता-पिता ने कुछ दिन पहले ही सिग्नेचर मुहिम भी शुरू की थी। इसमें हजारों लोगों ने भाग लिया था। वह एप्लीकेशन लेकर पंजाब के डीजीपी से मिलने भी गए थे। दोनों ने कुछ दिन पहले ही एक भाषण के दौरान पंजाब को असुरक्षित बताते हुए कहा था कि यहां अब हर किसी को अपनी सुरक्षा जो है खुद करनी होगी।
वहीं आपको बता दें, सिद्धू मूसेवाले जी की 29 मई को जो है मानसा के अंदर गोली मारकर दर्दनाक मौत के घाट उतार दिया गया है, जिस वजह से हत्यारे जो हैं लॉरेंस, गोल्डी, ये सारे, अभी गोल्डी तो पकड़े जाने वाला है और भागा, भागा हुआ है, अभी अमेरिका के अंदर छुपा हुआ है, लेकिन लॉरेंस जो है वो पकड़ा जा चुका है, लेकिन उसे जो है वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। इस वजह से भी माता पिता काफी ज्यादा नाराज हैं। और वही बातें जो हैं आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, ये वीडियो जहां पर सिद्धू के पेरेंट्स का इंटरव्यू हो रहा है, हत्यारों के बारे में पूछा गया, सिद्धू मूसेवाले जी के बारे में पूछा गया और उन्होंने हत्यारों को लेकर तो काफी कुछ कहा ही, साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो भी इस कत्ल में शामिल है उसको सजा मिलेगी और हम जस्टिस लेकर रहेंगे, क्योंकि फैंस का ये प्यार देखकर जो मेरी हिम्मत टूट गई थी वो वापस आ गई है। अब तो मैं अपने बेटे को जस्टिस दिलाकर ही रहूंगा हर हाल में। साफ तौर पे माता पिता ने ये कहा है। साथ ही आपको बता दें, afsana khan का नाम आने पर उन्होंने ये कहा कि अभी जो है इस चीज का खुलासा नहीं हुआ कि वो कातिल है कि नहीं है, सिर्फ पूछताछ हुई है और हमारी बेटी की तरह है, लेकिन एक बेटी अगर हमें धोखा दे रही है तो उसे भी सजा मिलेगी अगर वो कत्ल में शामिल है, गैंगस्टरों के साथ जुड़ी हुई है। तो अगर इस चीज का खुलासा होता है आने वाले वक्त में तो उसे भी सजा मिलेगी, किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा, चाहे कोई भी क्यों ना हो। साफ तौर पे माता पिता ने ये बातें कही हैं। सिर्फ इतना ही, sidhu moosewala जी को लेकर जो उन्होंने बातें कही, खुलासा किया, वो अपने आप में काफी ज्यादा भावुक कर देने वाला है दोस्तों। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि मेरा बेटा संत था, वो एक आम इंसान तो नहीं था बिल्कुल भी, क्योंकि उसे पहले ही पता था उसकी मौत का और इसीलिए उसने द लास्ट राइड सॉन्ग बनाया। ऐसे ऐसे अनगिनत कई सारे सॉन्ग बनाए जिसमें उसने अपनी मृत्यु का जिक्र किया। और सिर्फ इतना ही नहीं, हमारे गोद में लेटकर भी वो कई बार अपने जाने का जो है जिक्र किया करता था। और मैं कहता था कि अगर खुदा ना खास अगर किसी दिन तुम्हारे ऊपर अटैक हो जाता है, किसी दिन जो है तुम्हें अगर, अ, कर घेर लेते हैं तो तुम क्या करोगे? तो सिद्धू का यही जवाब था कि मैं भागूंगा नहीं, मैं लड़ूंगा सामने से, मैं भागने वालों में से नहीं हूं। तो बचपन से ही जो है ना उन, उनके अंदर बहुत ज्यादा निडरता थी और निडरता की वजह से ही वो लास्ट टाइम में भी दो गोली थी मात्र उनके गोली के अंदर, बंदूक के अंदर, और वही दो गोली से जो वो लड़े, पीछे नहीं हटे और अपने दोस्तों की जान भी बचाई और सारी की सारी गोलियां खुद के ऊपर ले ली। आपको बता दें, वैसे तो टारगेट sidhu moosewala जी ही थे, लेकिन उनके दोस्त जो उनके साथ उस टाइम उनतीस तारीख को, उनतीस मई को उनके साथ मौजूद थे, उनको भी गोलियां लगी। अब ये बात जो है अपने आप में बहुत ज्यादा चौंका देने वाली बात है कि afsana khan का नाम भी आया है हत्या में, पांच घंटे की पूछताछ में। अभी इस बात का खुलासा नहीं हुआ है कि afsana khan असली में कातिल हैं या उनका इस हत्या में नाम है, लेकिन जिस प्रकार से वो अब चीजें कर रही हैं, पीछे हट रही हैं। पहले बब्बू मान को अपने पिता समान मानती थी, अब जो है उससे रिश्ता तोड़ लिया है। सिद्धू मूसेवाले जी को अपना भाई मानती थी, सिद्धू मूसेवाले जी की वजह से यहाँ तक पहुंची afsana khan, लेकिन उन सब चीजों का श्रेय नहीं दिया afsana khan ने, क्रेडिट बिल्कुल नहीं दिया बड़े भाई को। आपको बता दें जस्टिस के लिए भी कोई आवाज नहीं उठा रही। इन सब चीजों को देख कर जो है फैंस ये अंदाजा लगा रहे हैं कि सिद्धू मूसेवाले जी के कत्ल में बहन का भी हाथ हो सकता है, क्योंकि बम्बिहा गैंग से जुड़े होने का नाम जो है आया है afsana khan का। आने वाले वक्त में सारा खुलासा हो ही जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि आखिरकार afsana khan का हाथ है कि नहीं है। फिलहाल के लिए आपको बता दें 24 नवंबर को जो है मुहिम चलाई गई है UK के अंदर, जिसमें माता-पिता शामिल होने वाले हैं। छब-, 26 नवंबर को बताया जा रहा है कि वापसी है उनकी, उसके बाद वो डिसीजन लेंगे कि एफआईआर वापस लेना है कि नहीं लेना है। फिलहाल के लिए उन्होंने कहा है कि फैंस का ये जमावड़ा देखकर और प्यार देखकर जो है मेरे अंदर फिर से एक ताकत आ गई है और मैं अपने बेटे को जस्टिस दिलवा के रहूंगा, अब मैं पीछे हटने वाला नहीं हूं।
ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਫੈਰ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੱਸ ਕੇ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਪਾਪਾ ਜੇ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਭੱਜਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਵੀ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੁਝ ਬਣੂਗੀ। ਔਰ ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਗਿਆ। ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਛੇ ਬੰਦੇ ਫੈਰ।
ਸਿਰਫ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਲੇਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ।
ਮਤਲਬ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਖੂਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਜੋ ਆਪਾਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ।